नमस्कार दोस्तों, आपको पता है जैसे कि डीजल हो गया, पेट्रोल हो गया, ये काफ़ी हद तक हमारे इकोनॉमी को आगे बढ़ाने में मदद करते हैं। लेकिन आज के डेट में अगर आप देखोगे तो Natural Gas की इंपॉर्टेंट लगातार बढ़ते जा रही है। इसके लिए जरूरी हो जाता है कि हमारे देश में एक प्रॉपर पॉलिसी हो Natural Gas को लेकर। इन्हीं सारी चीज़ों को देखते हुए कैबिनेट ने अप्रूव कर दिया है जो Natural Gas के मार्केटिंग है उसमें क्या-क्या रिफॉर्म्स लाए जाएंगे, क्या इंपॉर्टेंट चेंजेस किए जाएंगे ताकि यहां पर हम अपने इकोनॉमी को gas based economy में कन्वर्ट कर सकें, मतलब कि जो कंजम्पशन है गैस का वो हम बढ़ा सकें ताकि ये ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव रहे, एनवायरमेंटल फ्रेंडली रहे पेट्रोल और डीजल के मुकाबले। तो इसके बारे में और जानेंगे कि ऐसा क्या रिफॉर्म्स किया जा रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्स है जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं हुआ क्या है, what has happened. तो यहाँ पर cabinet committee on economic affairs, आपको पता है कई प्रकार के कमिटीज होती हैं। मैंने इसके ऊपर अलग से एक क्वेश्चन भी बनाया है आपके लिए, आप उसको लास्ट में एमसीक्यू सॉल्व करने की कोशिश करिएगा। कैबिनेट कमेटी के ऊपर है, ठीक है। तो यहां पर जो cabinet committee on economic affairs है उन्होंने अप्रूवल दी है। ध्यान रखिएगा किसने अप्रूवल दी है, किस लिए, formulation of standard procedure for market price discovery of gas. देखिएगा जब भी हम इकोनॉमी की बात करते हैं, इकोनॉमिक्स की बात करते हैं, तो वहां पर सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दा होता है प्राइस डिस्कवरी। किसी भी प्रोडक्ट को अगर बाइंग एंड सेलिंग की जा रही है तो उसका प्राइस क्या होगा ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर सपोज मैं कहता हूं कि आप किसी को जानते हो, किसी के करीबी हो, तो हो सकता है आपको सस्ते दाम पर मिल जाए, लेकिन अगर आप किसी स्ट्रेंजर के पास जा रहे हो तो आपको वो सस्ते दाम पर नहीं मिलेगा। तो इकोनॉमी के अंदर इस तरह की चीजें नहीं होनी चाहिए। जो सबके लिए यहां पर एक फील्ड है वो सबके लिए सेम होना चाहिए। तो यहां पर एग्जैक्टली प्राइस डिस्कवरी कैसे होगा किसी भी प्रोडक्ट का, वो इकोनॉमिक्स के अंदर तब तय होता है जब हम उसको फ्री मार्केट में छोड़ देते हैं। तो यहां पर एक स्टैंडर्ड प्रोसीजर बनाने की कोशिश की जा रही है भारत सरकार के द्वारा ताकि जो गैस की प्राइस डिस्कवरी है वो अच्छे से की जा सके। अब यहां पर कई सारे कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं गैस वगैरह के अंदर, मैं आपको बताऊंगा। तो इन सभी चीजों के बारे में यहां पर जो हमारे petroleum and natural gas minister हैं dharmendra pradhan जी, उन्होंने इसके बारे में अनाउंसमेंट किया, इसीलिए हम इसको पढ़ रहे हैं। अब इसका सबसे इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्या है, तो ऑब्जेक्टिव इसका यही है to prescribe standard procedure to discover market price. Gas का मार्केट प्राइस क्या होगा, क्योंकि अभी के लिए अगर आप देखो कि ये बहुत ज्यादा ओपेक है, यहां पर कंपनीज आपस में एक साथ टाई अप कर लेते हैं, कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं, जिसकी वजह से एग्जैक्ट प्राइस क्या होगा वो मार्केट में तय नहीं हो पाता। इसके लिए यहां पर भारत सरकार चाहती है कि एक स्टैंडर्ड प्रोसीजर क्रिएट किया जाए ताकि सभी के लिए लेवल प्लेइंग फील्ड हो, मार्केट के अंदर जो भी गैस के प्रोड्यूसर्स हैं, जो अपना गैस बेचना चाहते हैं, वो एक पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म के थ्रू, बिडिंग के थ्रू यहां पर बेच सकें, ट्रांसपेरेंट मैनर में और कॉम्पिटिटिव प्रोसेस के थ्रू, तब जाकर ये अच्छा होगा। तो यही मेन ऑब्जेक्टिव है। इसके साथ साथ कई सारे जो परमिट एफिलिएट्स हैं यहाँ पर, मतलब गैस से रिलेटेड, अगर सपोज आप, आप यहाँ पर पेट्रोलियम या किसी चीज का प्रोडक्शन कर रहे हो तो वहां पर गैस भी मिलता है, तो इस तरह की कंपनीज भी इस पर्टिकुलर बिडिंग प्रोसेस में शामिल हो सकती हैं और यहाँ पर कई सारे मार्केटिंग फ्रीडम भी अलाउ किए जाएंगे। यही सारे मेन ऑब्जेक्टिव हैं ये जो रिसेंट रिफॉर्म लाने की कोशिश की जा रही है natural gas में। अब यहां पर दोस्तों मैंने बात किया बिडिंग प्रोसेस के बारे में। अब बिडिंग प्रोसेस कैसे होगा, यहां पर सरकार कह रही है कि हम ई बिडिंग के थ्रू जाएंगे, मतलब इलेक्ट्रॉनिक माध्यम के थ्रू जाएंगे, ताकि यहां पर करप्शन या फिर जो ट्रांसपेरेंसी है वो यहां पर अच्छे से आ सके। तो यहां पर issuing guidelines for sale by contractor through e bidding, मतलब कि यहां पर अगर कोई सेल कर रहा है और कोई बाय करना चाहता है तो बाय, बायर को यहां पर बिडिंग में शामिल होना पड़ेगा, तभी वो इस गैस को खरीद सकता है। ताकि एक तरह से यहां पर क्या हो रहा है, एक यूनिफॉर्मिटी लाने की कोशिश करी, करी जा रही है, यूनिफॉर्मिटी लाने की, ताकि पूरे देश भर में एक तरह का यूनिफॉर्म प्रोसेस हो इस बिडिंग प्रोसेस के अंदर। और जो एम्बिग्यूइटी है, मतलब कि क्या होता था ज्यादातर अगर ईज ऑफ डूइंग की बिजनेस की बात करें तो यहां पर जो कंपनीज है उनको पता नहीं होता था, काफी ज्यादा जो है एक तरह से आप कह सकते हैं एम्बिग्यूइटी होता था, जिसकी वजह से उनको पता नहीं होता था कि किस तरह से गैस का हम जो है यहां पर परचेस करें, क्या कि, कि, क्या प्रोसेस होगा। तो इसलिए डायरेक्टली उनको यहां पर गैस प्रोड्यूसर के साथ बातचीत करनी पड़ती थी। तो ये सारी चीजें चली जाएंगी। और ध्यान रखिएगा ये जो पूरा ई बिडिंग का मैकेनिज्म है ये प्रपोज किया जाएगा by directorate general of hydrocarbon, ठीक है। तो इसके बारे में ध्यान रखना, ये कौन इसको लागू करेगा, ई बिडिंग का पूरा जो स्टैंडर्ड होगा, प्रोसीजर होगा, डायरेक्टरेट जनरल ऑफ हाइड्रोकार्बन के द्वारा। अब देखिए जो ई बिडिंग किया जाएगा दोस्तों, ऐसा बताया जा रहा है कि गैस एक्सचेंज के माध्यम से किया जाएगा। जैसे कि एक्सचेंज क्या होता है, जैसे कि हमने शेयर मार्केट के बारे में आपने सुना होगा, वहां पर बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज हो गया, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज हो गया, ठीक है। तो इसी तरह का गैस एक्सचेंज भी होगा जो कि डिजिटल माध्यम के थ्रू बाइंग एंड सेलिंग की जा सकती है। अब यहां पर दो तरह के मार्केट होते हैं, एक होता है स्पॉट मार्केट, एक होता है फॉरवर्ड मार्केट। स्पॉट मार्केट का सिंपल अर्थ है कि आपको अभी के करंट प्राइस के हिसाब से परचेजिंग करनी है, तो उसको स्पॉट मार्केट कहते हैं। फॉरवर्ड मार्केट आपने सुना होगा बेसिकली कि अगले महीने की एक्सपायरी डेट सुनी होगी, तो अगला महीना सपोज मैं कहता हूं कि अभी अक्टूबर चल रहा है, नवंबर के थर्टीएथ को आपको खरीदना है, तो ये फॉरवर्ड मार्केट होता है, आगे के कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस पर होता है। ये जितने भी एक्सचेंज है दोस्तों ये मैनेज किया जाएगा by India energy exchange. India energy exchange मैं आपको बता दूं कि ये 2008 में ही स्थापित कर दिया गया था। ये पावर से रिलेटेड जो चीजें हैं उसको उसके ट्रेडिंग में मदद करता है। तो इसी प्रकार से एक गैस एक्सचेंज भी आ जाएगा जहां पर बायर्स और सेलर एक साथ मीट कर सकते हैं इंटरनेट पर और यहां पर बाइंग एंड सेलिंग कर सकते हैं। अब यहां पर लास्ट में सवाल आता है इसका बेनिफिट क्या होगा। बेनिफिट ये होगा, जैसे मैंने आपको बताया कि ये हमारा जो भारत की इकोनॉमी है उसको gas based economy बनाने की कोशिश की जाएगी। Gas based economy का मतलब है कि यहां पर जो कंजम्पशन है गैस का उसके प्रपोर्शन को हम बढ़ा सकें। अब जितना ज़्यादा गैस का कंजप्शन होगा उसकी वजह से इन्वेस्टमेंट भी ज़्यादा होगा, तो यही बेनिफिट होने वाला है। इनफैक्ट यहां पर बताया जा रहा है कि अभी के लिए देखोगे अगर आप तो 80 million standard cubic metre per day यहां पर इसका प्रोडक्शन किया जाता है बेसिकली। लेकिन क्योंकि इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा, कंजम्पशन बढ़ेगा, तो एडिशनल 40 M M S C M D यहां पर और ज्यादा हम क्रिएट कर सकते हैं। मतलब टोटल ये 80 से अब बढ़ जाएगा 120, ऐसा बताया गया है dharmendra pradhan जी के द्वारा। और अभी के लिए अगर आप देखोगे हमारे देश के अंदर जितना भी कंजम्पशन होता है पेट्रोल डीजल ये सभी चीजें अगर आप मिला दो तो 6.2% ही यहां पर हम उसमें जो गैस है उसका इस्तेमाल करते हैं। मतलब 100 में से सिर्फ 6.2% यहां पर गैस का इस्तेमाल किया जाता है हमारे एनर्जी के कंजम्पशन में। लेकिन अगर आप ग्लोबल एवरेज देखिए गैस के मामले में तो ये 24% है। तो आप जस्ट कंपेयर कर सकते हो कि अभी हम 4 गुना पीछे हैं इस मामले में। तो यहां पर सरकार कह रही है कि 2030 तक हम इसको बढ़ाकर 15% तक ले जाना चाहते हैं। मतलब ये भी ले जाना एक काफी इंपॉर्टेंट एक बड़ा टास्क हो जाएगा। और जो डिमांड है दोस्तों वो बताई जा रही है कि फर्टिलाइजर में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, पावर प्लांट में भी, सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन, हर जगह इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो इसके थ्रू यहां पर हम कंजम्पशन बढ़ाने की कोशिश की जाएंगे। अब ये जितने भी रिफॉर्म्स है दोस्तों इसकी वजह से कई सारे बेनिफिट्स हैं, जैसे कि इन्वेस्टमेंट एनकरेज हो सकेगा। जो हम इंपोर्ट पे डिपेंडेंस होते थे natural gas के मामले में, तो इंपोर्ट डिपेंडेंस हमें कम हो जाएगी काफी हद तक। इसके अलावा आपको मैंने बताया कि कंजम्पशन की वजह से जो एनवायरनमेंट है वो कम पॉल्यूट होता है। मैं ये नहीं कह रहा हूं नहीं होता है, लेकिन बहुत ही कम होता है बाकी कन्वेंशनल सोर्सेस अगर आप देखोगे उसके मुकाबले। इसके अलावा यहां पर एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज लगातार क्रिएट होती रहती हैं, जो एमएसएमईज हैं स्पेशली उनको भी इसकी वजह से मदद होगा। और जो डाउन स्ट्रीम इंडस्ट्रीज हैं, देखिए डाउन स्ट्रीम एक होता है इंडस्ट्री, एक कहते हैं अपस्ट्रीम। अपस्ट्रीम का मतलब है जो डायरेक्टली कंपनीज जो हैं वो natural gas को जमीन से निकालते, मतलब कि आपको पता है कि जो समुद्र वगैरह होते हैं ऑफशोर एरियाज, वहां से इसका प्रोडक्शन किया जाता है, निकाला जाता है ज्यादातर, तो उसको अपस्ट्रीम कहते हैं, जो ऊपर वाली कंपनीज हैं। नीचे की कंपनीज कौन हो गई natural gas से रिलेटेड, जो जो आपका सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन करती हैं, गैस का डिस्ट्रीब्यूशन करती हैं शहरों में, उनको हम उनको हम डाउनस्ट्रीम इंडस्ट्रीज कहते हैं। तो उनका भी यहां पर काफी अच्छे से डेवलपमेंट हो सकेगा। अब जाने से पहले मैं आपको एक और चीज बता दूं कि अभी तक अगर आप प्रोग्रेस देखोगे गैस के मामले में, तो यहां पर भारत सरकार का कहना है कि पिछले 3-4 सालों से हमने जो रिफॉर्म लाए हैं उसकी वजह से 1.6 लाख स्क्वायर किलोमीटर का एरिया जो है, इससे भी ज्यादा एरिया जिसमें करीब 105 ब्लॉक्स हैं वो एलोकेट किए गए हैं, जिसकी वजह से आगे आने वाले जो वर्ष हैं लॉन्ग रन में हमें सस्टेनेबिलिटी प्रोवाइड की जाएगी। और सरकार ने जो रिफॉर्म्स लेकर आया है उसकी वजह से बताया जा रहा है कि करीब 70,000 करोड़ का इन्वेस्टमेंट हो चुका है हमारे ईस्टर्न कोस्ट में। ये जो हमारा पेनिनसुला है तो इसमें जो ईस्टर्न कोस्ट है वहां पर काफी हद तक, जिसको आपने देखा होगा, सुनते होंगे अक्सर आप, केजी बेसिन, ठीक है ना, कृष्णा गोदावरी जो बेसिन है वहां पर अक्सर Natural Gas का प्रोडक्शन वगैरह होता है। इस तरह के कई जगह आपको देखने को मिलेंगे। तो 70,000 करोड़ का इन्वेस्टमेंट हुआ है। तो ये अभी तक का प्रोग्रेस रहा है। आई होप कि इसमें लगभग जितनी जानकारी थी मैंने आपको दे दिया है। जाने से पहले मैं आपको जैसे कह रहा था एक क्वेश्चन लेकर आया हूं आपके लिए कैबिनेट कमेटी से रिलेटेड। तो तीन स्टेटमेंट है, क्या आप मुझे बता सकते हो कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट होगा? इसका राइट आंसर आप मुझे कमेंट में दीजिए। बाकी मैं इसका राइट आंसर अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप वहां पर नहीं हो तो टेलीग्राम से ले सकते हो। लगातार मैं कई सारे क्विजेस डालता जा रहा हूं यहां पर स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर वहां से प्ले कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई कोर्स परचेज करना चाहते हैं, आप StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.